चुनाव होने से पहले आप कैसे कह सकते हो कि हमारी जीत होगी? हमारे अगर पैसा पास होए ना तो हम तुम्हारे पे तुम्हें पता ही नहीं लगेगा कहाँ गए तुम। जो गद्दी पे बैठता है ये सत्यानाश कर देता है।
क्या लगता है एक तरफ़ मोदी जी 400 पार बोल रहे हैं
अब भाई बोलेगा वो तो।
क्यों बोलेंगे?
क्यों बोलेंगे? एक तो उसकी मशीन गड़बड़ है। आप हम लगाते हैं मोहर हाथ में और जाती है उसमें। जाकी लाठी ताकि भैंस जिसके पास पैसा सब कुछ खरीद लेती।
ईवीएम तो कांग्रेस के टाइम पे आया।
अरे वो पहले नहीं था, अब ऐसा ही हो रहा है। नहीं, एक बात बताइए आप, चुनाव होने से पहले आप कैसे कह सकते हो कि हमारी जीत होगी? वोटिंग भी हो गया और तुमने निष्कर्ष कैसे निकाल लिया कि हमारी जीत हो गई?
कोई होता है ना कि ने, ने, नेता को काम पे भरोसा हो।
दो पहलवान लड़ते हैं, ऐसा कुछ नहीं है जी। दो पहलवान लड़ते हैं ना, वो एक कैसे कह सकता है कि हम उसको हरा ही देंगे? कह सकता है? नहीं कह सकता ना।
शुरू हुआ नहीं 400 पार का नारा।
हाँ चार सौ पार का नारा भाई, चाहे चार सौ करो चाहे हज़ार करो, कुछ भी करो, तुम्हारा सब कुछ है।
ईवीएम से अगर चुनाव बंद हो गया वैलिड से आ गया फिर
तीन अगर बंद हो गई ना तो कभी मोदी जी आ ही नहीं सकते।
सारा खेल ईवीएम
कारण हाँ जी ये बात है।
बड़ा आरोप लगा रहे हैं आप इलेक्शन कमीशन।
हम क्या लगा रहे भैया, वो तो दिखाई दे रहा है, लोग बोल नहीं रहे, विपक्ष है बेचारी कुछ कह नहीं सकती है। क्या है विपक्ष, विपक्ष वाला इतना नहीं आ सकता भाई कि जो ये वो बोल सके।
तो ईवीएम से जहाँ विपक्ष पार्टी जीतती है वहाँ तो कुछ नहीं बोलती है।
अब क्या बोलेगी? एक बात बताइए आप, आप हो बीस करोड़ के आदमी और हम हैं मजदूर। हम आपसे कहेंगे अगर चार मुग्गा खड़े कर दिए ना तो आप कहोगे उसके लगाइए चार थप्पड़, मार पीट के भगा देंगे। हम क्या बोल पाएंगे?
कहावत तो नहीं है।
हमारे पास बीस करोड़ है ना और हमारे पास अठारह करोड़ हुए ना तो तुम कुछ नहीं कर पाओगे। जो विपक्ष नहीं कुछ कर पा रही है, हम क्या करेंगे? हैं?
भगवान है इस टाइम पे।
हाँ, जो अच्छा कर रहा था उसको जेल में डरवा दिया, इतना डर था कि उसको जेल में डरवा दिया है।
मोदी जी थोड़ी डलवाए हैं ईडी उठा के ले।
एक बात बताओ, हमारे घर पैसा पास होए ना तो हम तुम्हारे पे तुम्हें पता ही नहीं लगेगा कहाँ गए तुम। आएगी समझ? सारा कुछ खेल है इसी।
अच्छा तो समन चले गए तो जाना चाहिए ना एक बार बात कर लेते जाके।
अरे कुछ भी सामान नहीं है तो लगाया जा रहा है, कुछ भी सामान नहीं है।
कितना पैसा मिला पूछो,
अब हमें क्या पता भाई कितना मिला, वो तो मिला होगा भाई। और रही बात भ्रष्टाचार की, कौन भ्रष्टाचारी नहीं है हमें बताइए आप, कौन नहीं है भ्रष्टाचारी? जो गद्दी पे बैठता है ये सत्यानाश कर देता है ना।
गडकरी ने इतना पैसा दे दिया उनको।
और क्या, कोई
केजरीवाल जी भी भ्रष्ट है क्या? वो भी गद्दी पे बैठे थे।
सारे भ्रष्टाचारी है सारे।
सारे? मतलब कुर्सी का लगता है कुछ लोचा चलता है क्या?
कोई
कुर्सी पे बैठते ही भ्रष्टाचारी बन जाते हैं।
आज प्रधानमंत्री हैं, लेकिन कल कोई दूसरा प्रधानमंत्री होगा ना, वो सब जड़ खोल देता है। मतलब एक दूसरे की काट सब करते हैं, लेकिन ऐसा नहीं है कि मतलब चुनाव की वजह से उनको जो है जेल में डरवा दिया, कोई सुनाई नहीं है, और वैसे देखिए सब सुनाई है।
क्या लगता है बदलाव चाहिए?
हमें क्या बदलाव चाहिए भैया?
नहीं, हमें बदलाव दिल्ली में बदलाव नहीं चाहिए।
देश का बोल रहे हैं।
देश का कोई, देश का कोई बदलाव कर ही नहीं सकता ना।
देश में हाँ देश में भी चाहिए। देश में भी चाहिए।
तो जैसा कि आपने देखा, कहीं ना कहीं ईवीएम पे हमेशा सवाल उठता है इलेक्शन के टाइम पे कि इलेक्शन जब भी आता है तो ईवीएम एक मुद्दा बन जाता है कि ईवीएम से अगर चुनाव होगा तो मोदी जी जीतते रहेंगे, क्योंकि बोला जाता है कि चुनाव से पहले कैसे उनको पता है कि वो 400 पार हो रहे हैं, कैसे वो बिना जंग लड़े ही घोषणा कर दिया कि हम 400 पार हैं। कहीं ना कहीं ईवीएम को फॉल्ट मानते हैं जनता। और ऐसे ही तमाम खबरों के लिए बने रहे हमारे साथ, देखते रहे saugandh tv। धन्यवाद।
आप देख रहे हैं saugandh tv, सौगंध वतन की।